हेलो दोस्तों, Madhya Pradesh की नंबर वन current affair के लिए चैनल स्टडी यूनिवर्स में आपका स्वागत है। आज है 8 मई 2019 और यह हमारी 148वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और current affairs से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में नौसेना ने कौन सी सबमरीन लॉन्च की है? तो इसका सही ऑप्शन है आईएनएस बेला। हाल ही में आईएनएस बेला को भारतीय नौसेना ने लॉन्च किया है। दोस्तों, मझगांव डाक लिमिटेड में इसे लॉन्च किया गया है। प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत भारत 6 सबमरीन बना रहा है, जिसमें से एक है बेला। दोस्तों, इसके अलावा आईएनएस बगीर और आईएनएस बागशीर, इन दोनों पर भी काम चल रहा है। दोस्तों, आईएनएस बेला सबमरीन के द्वारा हम anti surface warfare, anti submarine warfare, marine बिछाने, एरिया सर्विलेंस आदि का काम कर सकते हैं। इस सबमरीन से पहले आईएनएस खंडेरी 2017 में और भारतीय नौसेना में शामिल हुई थी और आईएनएस करंज 31 जनवरी 2018 को भारतीय नौसेना में शामिल हुई थी। तो इतना आपको इन सबमरीन्स के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं के छोटे आईपीएल का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है जयपुर। हाल ही में जयपुर में महिलाओं के छोटे आईपीएल का शुभारंभ हुआ है। दोस्तों, जयपुर में इसका पहला मैच खेला जाएगा। यह सीरीज बीसीसीआई द्वारा महिला क्रिकेट को बढ़ावा देने शुरू की गई है। तो इतना आपको इस छोटे आईपीएल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बिहार गौरव सम्मान से कितने युवाओं को सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 50। हाल ही में 50 युवाओं को बिहार गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया है। सामाजिक संस्था वॉइस ऑफ बिहार के इस सम्मेलन का आयोजन दिल्ली में किया गया था। यूपीएससी और बीपीएससी में जिन युवाओं का चयन हुआ है उन्हें यह अवार्ड दिया जा रहा है। तो इतना आपको इस बिहार गौरव सम्मान अवार्ड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की महिला 18 साल की उम्र में लगातार 126 घंटे डांस करके भारतीय रिकॉर्ड को तोड़ा है? तो इसका सही ऑप्शन है नेपाल। हाल ही में नेपाल की एक महिला ने 126 घंटे लगातार रिकॉर्ड डांस करके भारतीय रिकॉर्ड तोड़ा है। आपको बता दें, नेपाल की वंदना ने यह रिकॉर्ड बनाया है। 126 घंटे लगातार डांस करने वाली वो विश्व की पहली महिला बन गई हैं। वहीं भारत की हेमलता ने 2011 में लगातार 123 घंटे डांस किया था। इनका रिकॉर्ड हाल ही में नेपाल की वंदना ने तोड़ा है। दोस्तों, अब बात आई है नेपाल की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह नेपाल को दर्शाती है। नेपाल की राजधानी है काठमांडू। नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया। नेपाल के राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी और नेपाल के प्रधानमंत्री हैं खड़ग प्रसाद ओली। तो दोस्तों, इतना आपको नेपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में निशुल्क कैपिंग थ्योरी शिविर कहाँ लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है देवास। हाल ही में देवास में निशुल्क कैपिंग थ्योरी शिविर लगाया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, यह प्राइवेट संस्था राह ए कलाम के द्वारा आयोजित किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है देवास की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट देवास के बारे में बता दें। दोस्तों, देवास उज्जैन संभाग का एक जिला है। मां चामुंडा और तुलजा भवानी का मंदिर देवास में ही स्थित है। बैंक नोट प्रेस बीएनपी देवास में ही उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था। भारत की पहली और प्रदेश की सर्वाधिक पवन चक्कियाँ इसी जिले में स्थित हैं। लेदर कॉम्प्लेक्स के लिए प्रसिद्ध है देवास। कैला देवी, महाकालेश्वर, बिलावली, धाराजी नेम्बार, काली सिंध नदियाँ हैं। दोस्तों, बगाली में काली सिंध नदी का उद्गम स्थल है। कियोनी वन्य जीव अभ्यारण्य भी देवास में ही स्थित है। प्रसिद्ध संगीतकार कुमार गंधर्व की साधना स्थली है देवास। तो दोस्तों, इतना आपको देवास जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अब 24 इंटू सेवन दुकानें खुली रहेंगी? जिसका सही ऑप्शन है गुजरात। गुजरात में अब 24 घंटे और सातों दिन दुकानें खुली रहेंगी। राज्य में 1 मई से regulation of employment and conditions of service act 2019 लागू किया गया है। इस कानून के मुताबिक दुकानें, बिजनेस, वाणिज्य दुकानें 24 घंटे खुली रहेंगी।
दोस्तों, अब बात आई है गुजरात की, तो आपको मैप में गुजरात के बारे में बताएं। मैप में ये जगह गुजरात को दर्शाती है। गुजरात की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। गुजरात के गवर्नर हैं ओम प्रकाश कोहली। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी और गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। तो दोस्तों, इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे लोकपाल कार्यालय में विशेष ड्यूटी अफसर चुना गया है? जिसका सही ऑप्शन है दिलीप कुमार। हाल ही में दिलीप कुमार को विशेष ड्यूटी अफसर चुना गया है लोकपाल कार्यालय में। दोस्तों, आपको बता दें ये उन्नीस सौ पंचानवे बैच के पंजाब कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। इन्हें छह महीने का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। इससे पहले ये राष्ट्रीय मानवाधिकार के संयुक्त सचिव थे। आपको बता दें 23 मार्च को देश का प्रथम लोकपाल पिनाकी चंद्र घोष को नियुक्त किया गया था। तो इतना आपको लोकपाल कार्यालय के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी सेवन शिखर सम्मेलन में कौन सा देश हिस्सा लेंगे? तो इसका सही ऑप्शन ये चारों हैं। ये चारों देश जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। दोस्तों, चिली, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका और भारत, ये चारों देश फ्रांस में आयोजित जो 24 और 25 अगस्त को जी सेवन शिखर सम्मेलन होना है उसमें हिस्सा लेंगे। दोस्तों, आपको बता दें भारत इससे पहले 2005 में इस शिखर सम्मेलन में हिस्सा ले चुका है। Next question, zero pendency courts project किस उच्च न्यायालय में बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है Delhi high court. Delhi high court में जीरो पेंडेंसी कोर्ट्स प्रोजेक्ट तैयार किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें यह एक पायलट प्रोजेक्ट है। इसका क्रियान्वयन दिल्ली के अधीनस्थ न्यायालयों में किया जाएगा। इसके तहत मामलों के लिए समय सीमा, न्यायाधीशों की संख्या निश्चित करने में सहायता मिलेगी। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रविन्द्रनाथ टैगोर की कौन सी जन्मतिथि मनाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है एक सौ अंठावनवीं। यहाँ पर ऑप्शन दिया नहीं है। एक सौ अंठावनवीं जन्मतिथि हाल ही में मनाई गई है रविन्द्रनाथ टैगोर जी की। दोस्तों, आपको बता दें इनका जन्म 7 मई 1961 को कोलकाता में हुआ था और रविन्द्रनाथ जी एक महान कवि, नाटककार, उपन्यासकार, चित्रकार थे। दोस्तों, आपको बता दें भारत के पहले नोबेल प्राइज विनर थे। इनके इन्हें यह अवार्ड एशिया में पहली बार किसी को दिया गया था। दोस्तों, रविन्द्रनाथ टैगोर राष्ट्रगान के भी निर्माता थे। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन यह इन्होंने ही लिखा था। तो इतना आपको रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस जिले में team one nation netball championship में फाइनल में पहुँची है? तो इसका सही ऑप्शन है सिवनी। Madhya Pradesh की सिवनी की टीम हाल ही में वन नेशन नेटबॉल चैंपियनशिप के फाइनल में पहुँची है। दोस्तों, सिवनी की कुरई की टीम दिल्ली में आयोजित इस चैंपियनशिप में फाइनल में पहुँची है। इस प्रतियोगिता में 10 राज्यों की 20 टीमों ने हिस्सा लिया था। वहीं सिवनी की कुरई टीम को फाइनल में हार का सामना करना पड़ा है। तो इतना आपको सिवनी के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है सिवनी की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सिवनी के बारे में बता दें। दोस्तों, सिवनी जबलपुर संभाग का एक जिला है और Madhya Pradesh की लखनऊ के नाम से भी सिवनी को जाना जाता है। स्योना वृक्ष की बहुतायत होने के कारण इसे सिवनी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बाँध भीमगढ़ में इसी न, इस पर बेनगंगा नदी पर बनाया गया है और बेनगंगा नदी का उद्गम स्थल सिवनी जिले से ही है। दोस्तों, सिवनी में ही पेंच राष्ट्रीय उद्यान है। तो इतना आपको सिवनी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh में कहां राज्य स्तरीय कॉम्पैक्ट मेंटल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में इस राज्य स्तरीय कॉम्पैक्ट मेंटल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। आपको बता दें, इस प्रतियोगिता में पूरे प्रदेश से 6870 छात्रों ने हिस्सा लिया है। इस प्रतियोगिता का आयोजन 8-21 जुलाई को कलकत्ता में किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। राज्य की व्यावसायिक राजधानी के नाम से इंदौर को जाना जाता है। मिनी मुंबई, इंद्रपुर और अहिल्या नगरी के नाम से भी इंदौर को जाना जाता है। महू में मिलिट्री हेडक्वार्टर ऑफ वॉर है और मंगालिया में राज्य का पहला ड्राईपोर्ट बनाया गया है। दोस्तों, क्षिप्रा और खान नदी का उद्गम स्थल है।
रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य भी इंदौर में ही स्थित है। Madhya Pradesh वित्त निगम मुख्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली इंदौर जिले में ही है। दोस्तों, इंदौर में ही सोयाबीन अनुसंधान केंद्र और गेहूं अनुसंधान केंद्र बनाया गया है। प्रदेश का एकमात्र डेंटल कॉलेज इंदौर में ही स्थित है। प्रदेश का एकमात्र शहर है जहां आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित किया गया है। तो इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की, जो प्रीवियस डे का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, हाल ही में हॉकी के लिए एस्ट्रोटर्फ मैदान बनाने की पेशकश कहाँ की गई है? तो इसका आंसर आप टिक करके या कमेंट बॉक्स में दें कि एस्ट्रोटर्फ मैदान कहाँ बनाया जाएगा। तो आज के लिए आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।